नमस्कार, स्वागत है आप सबका द इकोनॉमिस्ट में। तो यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं इफ्को के बारे में। तो इफ्को ने अभी क्या किया है कि जो एनपी फर्टिलाइजर है, ओके, तो पूरे भारत में यहाँ पर जो ये एनपी फर्टिलाइजर बेचते हैं, इनकी जो कॉस्ट है वो कम कर दी है पचास रुपए पर बैग। तो यहाँ पर जो नाम है इसका वो है NP twenty ratio twenty ratio zero ratio thirteen. Okay, तो यहाँ पर इसका जो फुल नाम है अमोनियम फॉस्फेट सल्फेट फर्टिलाइजर। तो पूरे भारत में विद इमीडिएट इफेक्ट जितने भी इनके स्टॉक्स अभी मार्केट में अवेलेबल हैं, वहाँ पर जब आप इफ्को का ये खाद, ये फर्टिलाइजर लेने जाओगे तो पचास रुपए अभी आपको कम देने होंगे। तो यहाँ पर जो इफ्को की स्टेटमेंट आई उसमें इन्होंने बोला है कि ये कॉस्ट जो है इसको रिड्यूस कर रहे हैं हजार रुपए पर टन। क्यों? क्योंकि ये सपोर्ट करना चाहते हैं फार्मर्स को ऑन सल्फर, क्योंकि सल्फर एक क्यू न्यूट्रिएंट की न्यूट्रिएंट होता है जिसको कि यहाँ पर जब मिट्टी में मिक्स करते हैं तो काफी फायदा होता है जो भी फसल हम यहाँ पर उगाते हैं, खासतौर पे जो ऑयल सीड्स क्रॉप्स होती है जहाँ से हम तेल निकालते हैं, ओके, जिन फसलों से बाद में तेल निकलता है तो उन क्रॉप्स के लिए अच्छा होता है सल्फर का जो यहाँ पर कंटेंट होता है अगर उसको मिट्टी में मिक्स करें तो। तो इससे क्या होता है, क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है फसल की और ज्यादा बम्पर प्रोडक्शन जो है वो निकल कर सामने आती है, जिससे क्या होता है कि किसान को फायदा होता है। जितनी ज्यादा प्रोडक्शन होगी उतने ज्यादा उसको पैसे मिल जाएंगे उस फसल के। तो यहाँ पर पचास रुपए पर बैग जो है यहाँ पर इस जो सल्फर वाली जो खाद है इसके ऊपर कम कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर विद इमीडिएट इफेक्ट, मतलब अभी आप जाओगे तो आपको पचास रुपए कम ही रेट देना होगा। तो यहाँ पर जो बेसिकल रीजन है वो यही बताया गया है कि फार्मर की जो इनपुट कॉस्ट आती है ना एग्रीकल्चर में, उसको कम करना है और साथ ही साथ जो हमारे प्राइम मिनिस्टर का विजन है कि दो हज़ार बाईस तक फार्मर्स की इनकम को डबल करना है, तो ये भी एक टारगेट यहाँ पर माना गया है कि जिसके तहत जो इसके जो रेट है फर्टिलाइजर के इनको थोड़ा कम किया गया है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इफ्को की फुल फॉर्म क्या है, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है और कब इसको बनाया गया था। और आगे बात करें तो इफ्को ने यहां पर कोशिश करता है कि जो प्राइसेस है उनको रिड्यूस करता रहे, फार्मर्स के लिए जितना यहां पर फायदा हो सके वो पहुंचाता रहे। तो सितंबर 2020 में भी इन्होंने बोला था कि जो रबी क्रॉप्स हैं, ओके, तो उनके ऊपर भी जो यहाँ पर फर्टिलाइजर की जो यूटिलाइजेशन होती है, खासतौर पे जो डीएपी होता है या एनपी के जो फर्टिलाइजर होते हैं, इनके कॉस्ट को वो नहीं बढ़ाएंगे, ओके, इंक्रीज नहीं करेंगे। So in this rabi season for the farmers, so किसानों की फायदे के लिए यहाँ पर जो है इफ्को सोच रहा है और यहाँ पर बात की गई है कि इफ्को जो है पर कोशिश करता है कि फर्टिलाइजर के जो प्राइसेस है ना वो ना बढ़े, ताकि कि जो है यहाँ पर एक तरह की सपोर्ट जो है फार्मर को हम पहुंचा सकें किसी ना किसी तरीके से, उसका जो खर्चा है उसको कम कर सकें किसी ना किसी तरीके से और उसकी प्रोडक्टिविटी जो है उसकी फसलों की उसको बढ़ा सकें किसी ना किसी तरीके से। तो यहाँ पर इफ्को जो है यहाँ पर सपोर्ट करता है फार्मर्स की। तो यहाँ पर न्यूज़ है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की ओर से, जहां पर जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं श्रीमती निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने पुराने एशियंट ज़माने के जो कॉइन्स हैं और जो एंटिक्विटीज़ हैं उनको यहाँ पर हैंड ओवर किया है। जो मिनिस्टर ऑफ कल्चर हैं हमारे, ओके, श्री प्रहलाद सिंह पटेल, ओके, तो इनको यहाँ पर जो है एशियंट और मेडाइवल पीरियड के जो कॉइन्स हैं, यहाँ पर इनको हैंड ओवर कर दिए गए हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री की ओर से। तो यहाँ पर बेसिकली जानेंगे कि ये जो कॉइन्स हैं, कौन से एरा से हैं ओके और किन के जो राज्य हैं जिनसे ये जो है कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल जो ये, यहाँ पर जो हैंड ओवर किया गया है, ये किया गया है नॉर्थ ब्लॉक में okay north block south block दोनों आमने सामने हैं ओके उसके एक एक एंड पे इंडिया गेट है और एक एंड पे जो है राष्ट्रपति भवन है और साथ ही में इसके पार्लियामेंट आती है। तो यहाँ पर नॉर्थ ब्लॉक में ही फाइनेंस मिनिस्ट्री और मिनिस्ट्री ऑफ़ होम अफेयर्स ये बैठती हैं और साउथ ब्लॉक में डिफेंस मिनिस्ट्री और प्राइम प्राइम मिनिस्टर ऑफ़िस जो है ये बैठता है। तो यहाँ पर जो गिनती है इन कॉइन्स की वो है चालीस हज़ार दो सौ बयासी। ओके, ये बिलोंग करते हैं टू the सल्टनेट ओके जो दिल्ली सल्टनेट का दौर था तब का मुगल एरा का ओके जो पीरियड है 1206 से लेकर 1720 एडी इसके अलावा जो प्रिंसली स्टेट्स हैं such as Kushana Yodhya Guptas Pratihara Cholas Rajput Mughals Marathas Kashmir and from British India तो इसके साथ फ्रेंच और सर्टेन ऑस्ट्रेलियन कॉइन्स भी हैं from the period of 1800 to 1980 तो यहाँ पर इस दौर के जो सिक्के हैं, अभी जो है हैंड ओवर किए गए हैं मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर को। अब मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर क्या करेंगे? इन्हीं कॉइन्स को जो है म्यूज़ियम में रखेंगे एग्जीबिशन में लगाएँगे, लोग आएँगे देखने के लिए ओके तो यहाँ पर एक सिक्योरिटी भी इनको जो है प्रोवाइड की जाएगी जब इनको म्यूज़ियम में रखा जाएगा। तो ये जो यहाँ पर बात की गई है, इसके अलावा कुछ और आइटम्स मिली हैं, जैसे एटीन एंटीक सील्स मिली हैं ओके स्टैंप मिली हैं of religious emblem to be worn by the person having authority by ruler to execute the royal orders and one silver kamarband okay to worn by royal affluent family women. So kamarband मतलब जो कमर में एक जो है कपड़ा बांधा जाता है ओके तो सिल्वर जहाँ पर वो भी जहाँ पर मिला है ओके सिल्वर का तो जिसको मोस्टली वोमेन पहनती थी जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करती थी। तो यहाँ पर जो स्टैम्प्स मिली हैं तो इसका भी मेन मोटिव स्टैम्प्स का यही होता था कि जो एग्जीक्यूटिव एक निर्धारित किया जाता था किसी भी रूलर के द्वारा कि जो भी फैसले होते थे वहाँ पर एक स्टैंप लगती थी। जैसे ये प्रमाण हो जाता था कि ये फैसला फलाने फलाने जो है राजा का राजा का फैसला है, फलाने फलाने एम्पायर का फैसला है, तो उसको जो ऑथेंटिकेशन उसकी जो तो वो बढ़ जाती थी जब ये स्टैंप लगती थी। तो ये भी अठारह अलग अलग तरह की स्टैम्प्स जो है, एम्बलम्स जो है, सील्स जो है यहाँ पर जो हैंड ओवर की गई है मिनिस्टर ऑफ़ कल्चर को। सो, देखो ये बरामद कब हुए थे, ये 1994 की बात है, जब दो फॉरेन नेशनल्स थे जो कि हांगकांग के लिए हांगकांग के लिए निकल रहे थे दिल्ली एयरपोर्ट से, तो वहाँ पर हमारे कस्टम डिपार्टमेंट ने होशियारी दिखाते हुए इन्हीं से ये जो जितने कॉइन्स यहाँ पर अभी हैंड ओवर किए गए हैं, ये सभी उन्हीं से जो है निकलवाए हैं। मतलब चोरी जो है यहाँ से लेकर जा रहे थे और हांगकांग इसको शिफ्ट कर रहे थे। ओके, तो यहाँ पर पकड़ लिए गए और जितने भी कॉइन्स थे, कॉपर स्टैम्प्स थी और सिल्वर कमर बंद था, वो इनसे बरामद किया गया। और बाद में जब और सर्च की गई, ओके, तो उनको सर्च किया गया तो और भी जो बाकी के गोल्ड कॉइन्स थे और जो आर्टिकल्स थे वो भी जो थे बरामद कर लिए गए इन दोनों से। तो यहाँ पर जो ड्यू प्रोसेस ऑफ़ लॉ के जब ये कंप्लीट हो गया पूरा इंडियन कस्टम्स के द्वारा तो बाद में इंडियन कस्टम्स ने रिक्वेस्ट की आर्कियोलॉजिकल सर्वे of india को कि आप जो है ना इसकी वैल्यू बताओ कि जो भी एंटिक्विटीज यहाँ पर हमने इकट्ठे किए हैं, जो कॉइन्स हमारे पास यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो यहाँ पर आप एक कमेटी बनाओ जिस, जिसके थ्रू हमें पता चले कि इनकी एक्चुअल वैल्यू क्या है, ओके, कितनी कीमत है इनकी। तो टोटल यहाँ पर जून 2020 में यहाँ पर रिपोर्ट सबमिट की गई है उस कमेटी के द्वारा। तो यहाँ पर 40,301 यहाँ पर एंटीक आइटम्स यहाँ पर थी जिनकी वैल्यू यहाँ पर बताई गई है, टोटल है तिरसठ जो है तिरसठ करोड़ के आसपास जो है यहाँ पर इसकी वैल्यू है। ओके, अप्रोक्सीमेटली अप्रोक्सीमेटली आप 64 करोड़ कह सकते हो कि चौसठ करोड़ की ये जो वैल्यू के जो कॉइन्स हैं, सील्स हैं, कमरबंद हैं, जो अभी के लिए फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा जो है मिनिस्टर ऑफ़ कल्चर को जो है हैंड ओवर किए गए हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जो ये हमारी धरोहर है तो हमारे देश में ही रहनी चाहिए, इसको हम अभी संभाल के रखेंगे। ओके, पुराने समय में तो फिर भी यहाँ पर चोरी चकारी के केसेस हो जाते रहे, लेकिन अभी चलो सब चीज़ें ऑनलाइन है, जो कैमरास ऑन ऑन स्पॉट काम, काम कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ से एक बेनिफिट हो जाता है, एक तरह एक तरह का डर रहता है। ओके, म्यूजियम्स में भी अभी सिक्योरिटी काफ़ी रहती है, तो फिलहाल अभी कोविड के चलते म्यूजियम तो कोई विजिट करने जाएगा नहीं, तो सरकार जो है लाइफ इन मिनिएचर इस नाम का प्रोजेक्ट चला रही है, जिसके तहत आप घर बैठ कर ही, ओके, तो घर बैठ कर ही आप जो है ऑनलाइन विजिट कर सकते हैं हर एक म्यूजियम को, खासतौर पर जो दिल्ली का म्यूजियम है, ओके, जो नेशनल म्यूजियम है उसको। तो यहाँ पर फायदा है। ओके, तो एक तरह का हमारे देश की धरोहर है, उसको संभालें, और भी ऐसी जितनी भी धरोहरें निकलती हैं भारत सरकार जो है उसको यहाँ पर संभालने की कोशिश करती है through the archaeological survey of India. तो मुझे आप बताइए कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे of india के फाउंडर कौन थे और इसकी स्थापना कौन से सन में हुई थी। यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं इक्वेस्ट्रियन फेडरेशन of india के बारे में, जो कि अभी 12 से 15 नवंबर के बीच एक federation equestre international, okay, F E I इस नाम का जो इवेंट है इसको ऑर्गेनाइज करने जा रहा है। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से ये न्यूज़ है, हर साल ये इवेंट होता है। तो यहाँ पर फिलहाल के लिए ये जो कंपटीशन होगा ये होगा army polo and riding centre Delhi cantt. Okay, तो यहाँ पर इस इवेंट में भी अलग से तीन तरह के इसके डिसिप्लिन होंगे। सबसे पहला है ड्रेसेज, दूसरा है क्रॉस कंट्री और तीसरा है शो जंपिंग। तो यहाँ पर बेसिकली घोड़े को यूज करके जो है यहाँ पर काम जो है गेम गेमिंग होती है। ओके, अच्छे राइडर्स जो है यहाँ पर घोड़े को यूज करके इन तीन तरह के डिसिप्लिन में जो है यहाँ पर अपनी गेमिंग कैपेबिलिटीज जो है वो दिखाते हैं। और यहाँ पर वही एथलीट यहाँ पर जीतता है जो कम से कम पेनल्टी जो है यहाँ पर करता है, जो भी ये गेम खेलते हैं उसके दौरान। ओके, तो तीन अलग वेरिएंट्स में ये डिवाइडेड है। ओके, तो यहाँ पर ये जो टूर्नामेंट होता है ओके ये टूर्नामेंट चार दिनों तक चलेगा ओके सो पहले दिन जो है यहाँ पर इंस्पेक्शन होगी ओके एक ड्रेसिंग टेस्ट होगा दूसरे दिन ओके और तीसरे दिन यहाँ पर जो है क्रॉस कंट्री का जो टेस्ट है वो चलेगा ओके तो जो चौथे दिन जो है यहाँ पर जो है शो जंपिंग का टेस्ट होगा। तो यहाँ पर अलग अलग दिन जो है अलग अलग तरह के टेस्ट जो है यहाँ पर एथलीट्स के द्वारा यहाँ पर कंपटीशन यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा ओके तो इस कंपटीशन में बेसिकली जो है यहाँ पर ओके हॉर्स रिलेटेड जो गेमिंग होती है उसको यहाँ पर जो है तवज्जो दी जाती है। तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि इक्वेस्ट्रियन फेडरेशन of india ये क्या है, ये कब एस्टेब्लिश हुई? तो इसको बनाया गया था 1967 में और ये रजिस्टर्ड है under societies registration act okay of 1860। तो ये इसको ध्यान रखिएगा, इस एक्ट के तहत ये सोसाइटी जो है, ये जो फेडरेशन है रजिस्टर्ड है okay hereinafter referred to as EFI, तो इसको EFI से नाम से भी हम जानते हैं। So since 1967, the development of equestrian sport in India has been guided and promoted by the country's governing body, the Equestrian Federation of India, founded by a group of people driven by mutual passion for horses and equestrian, equestrian sport. So equestrian sport क्या होता है? कॉमनली यहाँ पर हॉर्स राइडिंग होती है, जो कि ब्रिटिश दौर ब्रिटिश के दौर के जमाने से ये गेम चली आ रही है। ओके, इंडिया में भी उन्होंने इंट्रोड्यूस की थी। ओके, यहाँ पर हॉर्स राइडिंग होती है अलग अलग मैनर्स में। ओके, तो यहाँ पर ड्राइविंग होती है, वॉल्टिंग होती है। ओके, हम हॉर्सेस को यूज करके जैसे पोलो गेम खेलते हैं, ओके, हॉर्सेस के ऊपर ही वो गेम खेली जाती है, एक स्टिक होती है और गेंद को यहाँ पर जो है गोल के ऊपर पहुंचाना होता है घोड़े के ऊपर बैठ के ही। तो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर जो अलग डिस्क्रिप्शंस हैं उसमें आ जाती है use of horses for practical working purposes, transportation, recreational activities, artistic और cultural exercises and competitive sport. तो यहाँ पर अभी जो हम बात कर रहे हैं वो राष्ट्र वाले जो कॉम्पिटिटिव जो स्पोर्ट है उसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। एज ए स्पोर्ट जो है हॉर्स राइडिंग जो है यहाँ पर कॉम्पिटिशन जो है करवाया जाने वाला है, ओके, जो कि 12 से 15 नवंबर के बीच में चलेगा। ओके, और विनर यहाँ पर उसको घोषित किया जाएगा जो इन गेम्स में जो है कम से कम पेनल्टी जो है वो लगाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए equestrian equestrian federation of India के बारे में, कब इसको बनाया गया था और इसका मेन मोटिव क्या है। ओके, इसका मेन मोटिव यही है कि जो इक्वेस्ट्रियन जो स्पोर्ट है इसको जहां पर प्रमोट करना, ओके, इसको अच्छे से कंटिन्यू रखना कि मतलब ये स्पोर्ट जो है ना ये खत्म ना हो जाए आने वाले समय में। तो डिफेंस जो आर्मी यहाँ पर है वो तो इसको कभी खत्म नहीं होने देगी। यहाँ पर हर साल जो है ऐसी जो यहाँ पर गेम्स हैं वो जरूर खेली जाती हैं जहां पर हॉर्स राइडिंग जो है वो इंपॉर्टेंट हो। तो यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं ministry of food processing industry के बारे में, जिसके द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ऑपरेशन ग्रीन स्कीम के अंडर यहाँ पर 50% जो है ट्रांसपोर्टेशन सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी 41 नोटिफाइड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को, ओके, जो कि यहाँ पर ट्रांसपोर्ट किए जाएंगे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और जो हिमालयन स्टेट्स हैं वहां से to any place in India. तो यहाँ पर सब्सिडी प्रोवाइड करने का मेन जो मतलब है वो है कि यहाँ पर फार्मर्स को बेनिफिट पहुंचाना कि उनका जो प्रोडक्शन है वो कम से कम कॉस्ट तक जो है इंडिया के अलग अलग कोनों तक पहुँचे, खासतौर से जो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं और जो हिमालयन स्टेट्स हैं जहाँ पर आबादी बहुत कम है, ओके, तो उनकी भी प्रोडक्शन जो है पूरे इंडिया लेवल पर पहुँचे, लोग कंज्यूम करें और इनकी भी जो इनकम है वो राइज हो। तो इसके लिए यहाँ पर 50% ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्टेशन जो सब्सिडी है बाय एयर ट्रांसपोर्ट, ओके, तो यहाँ पर बाय एयर ट्रांसपोर्ट जो है ना वहाँ पर सब्सिडी जो है भारत सरकार के द्वारा प्रदान की जाएगी ministry of food processing industries के द्वारा। तो बेसिकली यहाँ पर फंडा यही है कि नॉर्थ ईस्टर्न के जो फार्मर्स हैं, जो हिमाचल या उत्तराखंड के जो फार्मर्स हैं, उनको बेनिफिट पहुँचाया जाए। जो ये सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी, कम से कम दाम तक कस्टमर तक सामान पहुंचेगा तो वो खरीदेगा भी, अगर उसके पास महँगी चीज पहुंचेगी तो वो नहीं खरीदेगा, ओके। तो यहाँ पर इस तरह का बेनिफिट जो है फार्मर्स को पहुँचाया जा रहा है। तो इस सब्सिडी के तहत जो भी एयरलाइन, ओके, जो भी सामान को ट्रांसपोर्ट करेगी एक जगह, एक जगह से दूसरी जगह, तो वहाँ पर जितना भी किराया निर्धारित होगा, ओके, तो यहाँ पर जो एयरलाइन है उसको कहा जाएगा कि आपने सिर्फ और सिर्फ 50% जो है एक्चुअल अमाउंट जो है आपने चार्ज करनी है जहाँ, जहाँ तक आपने अपना माल ट्रांसपोर्ट करना है, ओके। तो अगर 100 रुपया किराया था तो आपने सिर्फ 50 रुपए लेने हैं वहाँ से, बाकी के जो 50% है वो आप क्लेम कर सकते हैं जो ministry of food and processing industry है वहाँ पर, ओके। तो वहाँ पर आपको 50% बाकी का जो है एयरलाइन को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एयरलाइन को किसी तरह का लॉस जो है वो नहीं होने वाला है, ओके। जो भी यहाँ पर सब्सिडी है वो भारत जो सरकार, भारत सरकार है वो यहाँ पर उठाएगी। तो यहाँ पर इससे पहले भी ऑपरेशन ग्रीन स्कीम के तहत, किसान रेल स्कीम के तहत यहाँ पर जो है सब्सिडी, अ, प्रोवाइड की जा चुकी है। ये 12/10/2020 की बात है, जब यहाँ पर रेलवेज के थ्रू भी अगर ट्रांसपोर्ट होता है ना, यही जो नोटिफाइड फ्रूट और वेजिटेबल्स हैं, तो यहाँ पर भी 50% जो है यहाँ पर रिडक्शन कर दी गई है चार्जेस की, जिससे कि जहाँ तक भी माल पहुंचेगा, फ्रूट्स या वेजिटेबल्स पहुंचेंगे, तो वहाँ पर जो भी सप्लायर खरीदेगा, ठीक है, उसको ज्यादा दाम ना देना पड़े, ओके। अगर ज्यादा दाम देना पड़ेगा तो सप्लायर फिर कोई उसका अल्टरनेटिव ढूंढ लेगा ना। तो अल्टरनेटिव मतलब अगर सब्जी जो नोटिफाइड सब्जी अगर वो नहीं यहाँ पर इस्तेमाल करना चाहता, महँगी है, तो दूसरी कोई अल्टरनेटिव खरीद लेगा उसका जो लोकल एरिया है वहाँ से। तो यहाँ पर 50% जो है यहाँ पर इ-, इस एरिया में भी जो सब्सिडी जो है प्रोवाइड की गई है। तो ये थोड़ा अलग है, यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स का बेसिकली यहाँ पर जो इन्फ्लुएंस है वो है यहाँ पर जो ये एयर ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू जो सब्सिडी जो यहाँ पर प्रोवाइड, प्रोवाइड की जा रही है। तो यहाँ पर जो ऑपरेशन ग्रीन स्कीम है इसका मतलब है इसके थ्रू जो टीओपी है, टीओपी मतलब टोमेटो, अनियन और पोटैटो, इन तीनों के दाम जो है ना ये नहीं बढ़ने चाहिए। तो इन तीनों के दाम जो है मॉनिटर करके चलता है। तो इस स्कीम के तहत यहाँ पर इंसेंटिव प्रोवाइड किए जाते हैं, ओके, जिसके तहत जो दाम है वो कंट्रोल में रखने की कोशिश की जाती है भारत सरकार के द्वारा। जो डिमांड और सप्लाई की जो चेन है इसको मेंटेन जो है करने की कोशिश की जाती है, ओके।
और आखिर में बात कर लेते हैं जो एलिजिबल क्रॉप्स हैं। अगर फ्रूट्स की बात करें तो 21 तरह के फ्रूट्स हैं, तो इन सभी के यहाँ पर नाम मौजूद हैं, आप अच्छे से पढ़ सकते हो। इसके अलावा वेजिटेबल्स हैं, ओके, 20 प्रकार के वेजिटेबल्स हैं, उनके नाम भी यहाँ पर जो है मौजूद हैं। इसके अलावा जो एलिजिबल एयरपोर्ट्स हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा। ओके, जितने भी एयरपोर्ट्स हैं, Arunachal, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim and Tripura from north east and Himachal, Uttarakhand and union territories of Jammu Kashmir and Ladakh among the hill states. तो ये सभी एयरपोर्ट्स जो यहाँ पर है, ये सभी जहाँ पर एलिजिबल एयरपोर्ट्स हैं, जहाँ से जो यहाँ पर सामान है बाय एयर जो है ट्रांसपोर्ट किया जा, किया जा सकेगा बाकी के रेस्ट ऑफ india में। तो यहाँ पर 50% सब्सिडी जो है भारत सरकार प्रोवाइड करेगी। ओके, तो यहाँ पर एक तरह से इनको बेनिफिट देने की कोशिश की गई है कि यहाँ के किसान भी आगे बढ़े, इनकी भी इनकम बढ़े, ओके, इनके भी प्रोडक्ट्स जो हैं पूरे india में जाने जाएँ, पूरे india में कंज्यूम हो और आने वाले समय में भी इनकी भी एक अच्छी मार्केट जो है वो डेवलप हो जाए। तो यहाँ पर बेसिकली फंडा ये सब्सिडी प्रोवाइड करने का यही है। तो यहाँ पर भारत सरकार ने ministry of heavy industries and public enterprises ने एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी जो है वो सेटअप की है to strengthen the capital goods sector. तो सबसे पहले जानते हैं कि कैपिटल गुड्स होते क्या हैं। तो देखिए, भारत सरकार का टारगेट है कि 2024 तक हम भारत को जो है 5 ट्रिलियन डॉलर की economy बनाएँगे। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो अगर अमेरिका से मैं कंपेयर करूँ यहाँ पर, तो अमेरिका की अभी की डेट में, आज की डेट में 20 ट्रिलियन डॉलर की economy है। अगर मैं बात करूँ चाइना की, तो चाइना की आज की डेट में 13 ट्रिलियन डॉलर की economy है। ओके, भारत अभी बहुत पीछे है अगर हम कंपेयर करें चाइना और यूएस के साथ। तो अभी तो हम 3 ट्रिलियन डॉलर economy के आसपास भी हम नहीं पहुँचे हैं, अभी भी 2.8 जो ट्रिलियन डॉलर की हमारी economy है। ओके, तो यहाँ पर अभी आने वाले समय में 2025 तक टारगेट है कि हम जो 5 ट्रिलियन डॉलर की economy भारत को बनाएँगे और उसमें से जो 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर है ना, वो हम निकालेंगे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से। ओके, तो यहाँ पर देखो, अगर मैन्युफैक्चरिंग को सही करना है तो आपको अपना जो कैपिटल गुड्स का सेक्टर है उसको सही करना होगा। तो कैपिटल गुड्स का मतलब है जहाँ पर प्लांट्स और मशीनरी आ जाती है, ओके, हैवी मशीनरी आ जाती है। तो इसलिए ये जो मशीनरी का जो यहाँ पर सेक्टर है सारा का सारा देखती है ministry of heavy industries and public enterprises. तो यहाँ पर देखो, जितना कैपिटल गुड का सेक्टर बढ़िया होगा, जितनी अच्छी टेक्नोलॉजी की मशीनरी अवेलेबल होगी, उतनी जल्दी और उतनी क्वालिटी और उतनी एक्यूरेसी वाली मैन्युफैक्चरिंग जो है आने वाले समय में देखने को मिलेगी। ओके, और उतनी जल्दी प्रोडक्शन होगी। तो यहाँ पर अगर हमने मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है पूरे वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में देश को, तो यहाँ पर ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हमें काम करना पड़ेगा। चाइना करता है, ओके, चाइना अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स अभी प्रोड्यूस करता है और धीरे-धीरे जो है गुलाम बना रहा है पूरे वर्ल्ड की जो एडवांस्ड इकॉनमीज हैं, ओके, उनको भी सस्ती चीज़ें प्रोवाइड कर करके। तो यहाँ पर हमें भी अगर मैन्युफैक्चरिंग में क्वालिटी बढ़ानी है तो साथ ही साथ ये भी चीज़ का ध्यान रखना है कि कॉस्ट भी कम से कम आए। तो उस हिसाब से हमें अपना कैपिटल गुड का सेक्टर उसको डिजाइन करना होगा। तो यहाँ पर अगर हमने एक ट्रिलियन डॉलर की यहाँ पर economy बनानी है सिर्फ़ और सिर्फ़ मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर में तो कैपिटल गुड्स की जो सेक्टर है बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है ओके तो ये 22 मेंबर का एक इंटर, इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाई गई है भारत सरकार के द्वारा। तो ये कमेटी जो भी इश्यूज़ आते हैं ना कैपिटल गुड्स सेक्टर में तो यहाँ पर ये फोकस करेगी कि अगर कोई मशीनरी बड़े पैमाने पर बन रही है तो क्या वहाँ पर दिक्कत आ रही है ओके वहाँ पर कोई किसी तरह की गड़बड़ है तो क्यों है? मोस्टली जो गड़बड़ आती है जो यहाँ पर वो है टेक्नोलॉजी। मोस्टली जो मशीनें यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग करती हैं भारत में, कोई छोटा शहर है, कोई बड़ा शहर है तो ज़्यादातर जितने भी अदारे हैं ना, उनके पास जो मशीनें हैं बहुत पुरानी हैं। ओके तो नई टेक्नोलॉजी की मशीनें जो हैं वो नहीं रख पा रहे क्योंकि उनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। ओके तो यहाँ पर बेसिकली अभी भी मोस्टली जितने भी कारखाने चल रहे हैं ना, वहाँ पर पुरानी मशीनें काम कर रही हैं। उन्हीं को रिपेयर कर करके जो है वो काम चलाई जा रहे हैं। तो उसमें, उनमें से प्रोडक्शन एक लिमिटेड स्केल सेट हो गया कि इतनी प्रोडक्शन निकली कि उतनी ही निकलती है। ओके तो यहाँ पर जिन इश्यूज़ के ऊपर ये फोकस करेंगे तो सबसे पहले जो है technology development mother technology development okay मतलब कैसे इसको सही करना है, कैसे डेवलपमेंट करें ओके जो ग्लोबल वैल्यू चेन है उसको हम कैसे सही अपने आप से, अपने अकॉर्डिंग कैसे मेंटेन करें, जैसे चाइना मेंटेन करके चलता है, जितनी यहाँ पर सप्लाई की ज़रूरत होती है उससे ज़्यादा डंप कर देता है, पहले ऑलरेडी डंप कर देता है जो बाहर के मुल्क है ओके तो यहाँ पर जो टेस्टिंग है इसके ऊपर फोकस करना है, स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी होगी कि मशीन अच्छे से चला तो पाए वर्कर, ओके वो भी अच्छे से चलानी नहीं आती, जितनी की आती है उस हिसाब से ऑपरेशन करके वो मतलब काम चला लेते हैं। लेकिन एक मशीनरी के अंदर बहुत सारी एडवांसमेंट भी होती है। अगर मैं पुरानी मशीनरी की भी बात करूँ तो वो भी अच्छी तरह से चलानी नहीं आती, उसको भी टाइम लग जाता है एक्सपीरियंस करते करते। आगे बात करें ग्लोबल स्टैंडर्ड्स, जो हम जो कैपिटल गुड्स यूज कर रहे हैं ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग वो सही बैठने चाहिए ओके जो भी इश्यूज आते हैं उनके हिसाब से उनको हमें टैकल करना है, जो कस्टम ड्यूटीज ओके तो यहाँ पर इस सेक्टर में बहुत बड़े पैमाने पर जो है ग्लोबली कंपटीशन हमें प्रोवाइड करना है आने वाले समय में। अगर इसको अपना कैपिटल गुड्स को हम सही कर लेते हैं तो फिर मैन्युफैक्चरिंग डेफिनेटली बढ़ेगी, टाइमली बढ़ेगी। अगर किसी को हमने ऑर्डर देना है, अगर किसी से ऑर्डर लिया है कि हमने इतनी जो है मास प्रोडक्शन करनी है प्रोडक्ट की और इस टाइम तक आपको दे देंगे, अगर मशीनरी पर ट्रस्ट होगा तभी दे पाओगे ना। अगर पहले ही अगर होगा कि हमारी मशीनरी पता नहीं काम करेगी या नहीं करेगी, एक रिस्क के ऊपर आप जो है ठेका ले लेते हो तो बाद में टाइमली आप उसको डिलीवर नहीं कर पाए तो फिर ट्रस्ट टूटता है ओके तो जो ग्लोबल वैल्यू चेन वो भी टूटती है। तो यहाँ पर जो भी रेलेवेंट इश्यूज होंगे इसके अलावा भी ओके तो यहाँ पर कैपिटल गुड्स के सेक्टर में अगर कोई डिस्कस करने योग्य होगा, कमेटी के सामने लाया जाएगा, तो उसके ऊपर भी यहाँ पर जो है यहाँ पर बात रखी जाएगी, यहाँ पर सोल्यूशन निकाले जाएँगे कि कैसे जो हमारी कैपिटल गुड्स मार्केट है उसको सही की जाए ओके आज भी अगर भारत के किसी छोटे शहर में मशीन मंगवाई जाती है ना बाहर से, तो वो जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी ने कनाडा से कोई मशीन यहाँ पर इंपोर्ट की है, ओके, तो मोस्टली उनकी, अगर मैं सीएनसी मशीन की बात करूँ, ओके, तो उससे बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं, ओके। मेरा एक दोस्त है जिसने कनाडा से मशीन इंपोर्ट की है, ठीक है, उसका खर्चा आ गया है पंद्रह सोलह लाख। अभी वो मशीन अभी सेकेंड हैंड है, ओके, तो बीस पच्चीस साल पुरानी मशीन है। उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग जो वो बनी थी वो नाइन्टीज़ के टाइम पे बनी थी जापान में, ओके, बाद में कनाडा शिफ्ट हुई, फिर कनाडा से यहाँ पर जहाँ पर उसने अपना प्लांट लगाया वहाँ पर शिफ्ट की है, ओके। तो यहाँ देखो पुरानी से पुरानी मशीन है, अभी उसकी भी अच्छे से टेक्नोलॉजी जो है वो समझनी है, ओके, तो उसको भी समझना है, फिर चला पाएँगे, फिर ग्लोबल लेवल पर अच्छी मास प्रोडक्शन जो है कर पाएँगे। उसकी मेंटेनेंस करनी बड़ी टफ होती है। तो इन सब चीज़ों के लिए स्किल ट्रेनिंग चाहिए, तो उसकी भी यहाँ पर शॉर्टेज है भारत में, तो इसको भी सही करना है, तो फिर ही जाके जो है मैन्युफैक्चरिंग हब बना पाएँगे धीरे धीरे भारत को। तो तभी जाके जो है वन ट्रिलियन यूएस डॉलर का जो टारगेट है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से इतनी economy बनानी है इतने डॉलर की, तभी बना पाएँगे जो ये छोटे छोटे इश्यूज हैं इनको हम टैकल कर पाएँगे। तो तो इसलिए ये जो है इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी यहाँ पर स्थापित की गई है, अलग अलग मंत्रालय द्वारा यहाँ पर जो है व्यूज लिए जाएँगे, फिर जो है यहाँ पर सोल्यूशंस निकाले जाएँगे कैपिटल गुड्स सेक्टर के लिए। देखो जी, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा एक कैंपेन लॉन्च किया गया जिसका नाम है लोकल फॉर दिवाली। तो इस कैंपेन का जो रिलेशन है वो है जो हैंडीक्राफ्ट्स इंडस्ट्री है उसके साथ। तो अभी दिवाली आने वाली है, तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल यहाँ पर कैंपेन चला रही है फॉर द पर्पस की जो हमारा कल्चरल हेरिटेज है ना, जो हमारा जो ट्राइबल्स लोग जो हैं, जो आदिवासी लोग हैं, तो वो भी जो भी चीज़ें हैंडीक्राफ्ट्स की जो चीज़ें बनाती हैं, चाहे जैसे कोई भी चीज़ हो, जैसे for example bamboo sticks use करके कोई उन्होंने नया पैटर्न तैयार कर दिया, ओके, इसके अलावा कोई हाथ से बुना हुआ कोई चादर है, इसके अलावा जैसे मिट्टी के बने हुए दिए हैं, ओके, तो अलग अलग तरह के पॉटरी डिज़ाइन है, तो मतलब कि हाथ से बनी हुई चीज़ें बहुत सारी हैं जिसके ऊपर जो हमारे आर्टिसंस हैं, जहाँ पे जो उसके अलाइड वर्कर्स हैं वो निर्भर करते हैं। तो यहाँ पर जो ये हैंडीक्राफ्ट्स की इंडस्ट्री भी है, तो यहाँ पर 55% जो यहाँ पर लोग काम करते हैं वो वोमेन है। तो यहाँ पर एक की सेक्टर है उनके लिवलीहुड का, उनकी आमदन इससे इसकी इसी के थ्रू बनती है। लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते क्या हो गया कि इनकी बिक्री इस साल इतनी ज़्यादा हो नहीं पाई। तो अगर मैं बात करूँ हुनर हाट की, भारत सरकार के द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा एक इवेंट जो है यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है हुनर हाट, ओके, तो उसके तहत भी जो इनकी आइटम्स हैं, हैंडीक्राफ्टेड जो आइटम्स होती हैं, तो यहाँ पर सरकार इनको सपोर्ट करती है कि आप आओ और बेचो, और लोग खरीदते भी हैं इसको। लेकिन पेंडेमिक की वजह से जो है कोविड के फैलने की वजह से लोग यहाँ पर फिजिकली अभी विजिट नहीं कर रहे हैं। तो अभी फिलहाल जो है कल से ही हुनर हाट दोबारा से इसको रिज्यूम किया गया है सात महीनों बाद।
तो यहाँ पर देखो, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर जी हैं, उन्होंने यहाँ पर एक तरह से अर्ज किया है पूरे इंडियंस को कि जो इंडियन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री है, इसको आप सपोर्ट कीजिए, ओके। तो यहाँ पर इन्होंने बेसिकली बात बोली है कि आप जो अर्दन दिया जो है, मिट्टी का बना हुआ दिया खरीदो, ओके, जो देसी ड्रेप होता है वो खरीदो। इसके अलावा जो होम फर्निशिंग की आइटम्स होती हैं, बेड शीट्स, कर्टन्स, ओके, जो हैंडीक्राफ्ट जो गुड्स हैं, ओके, जो बनाई जाती हैं, जो छोटे छोटे आर्टिजन हैं, छोटे बिजनेसमैन ने, ओके, जहाँ स्मॉल बिजनेसमैन है, जो लोकल बिजनेसमैन या वीवर्स हैं, उनके द्वारा ये चीज़ें बनाई जाती हैं, तो आप उनसे ये चीज़ें खरीदो, ओके, और जो मतलब उनकी मतलब दिवाली के तौर पर उनको भी एक तरह से इनकम हो जाएगी। तो यहाँ पर उनको उनकी दिवाली सेल्स एनकरेज करने के लिए आप जो अपने ट्विटर अकाउंट, फेसबुक और इंस्टाग्राम जो अकाउंट है, वहाँ पर एक हैशटैग चलाओ जिसका नाम दिया गया है यहाँ पर लोकल फॉर दिवाली। तो यहाँ पर देखिए किन लोगों के साथ कंसर्न है लोकल फॉर दिवाली का, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ओके। तो इसको कनेक्ट करके सवाल पूछा जा सकता है, तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो आगे यहाँ पर यह भी बात बोली गई है कि एक अच्छी पिक्चर लो अपने फेवरेट आर्टिकल की, जो भी आपने चीज़ खरीदी है, ओके, चाहे क्लॉथ है, चाहे कोई हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट है, ओके, चाहे आप उसको किसी को गिफ्ट करें, चाहे आप अपने पर्पस के लिए उसको यूज़ करें दिवाली के लिए, तो ओके, तो यहाँ पर एक पर, किसी ना किसी पर्सन को आप टैग जरूर करो इस हैशटैग के तहत लोकल फॉर दिवाली, तो इससे एक ट्रेंड हो जाएगा, ओके, तो एक सपोर्ट मिल जाएगी सेल्स को। ये चैलेंजिंग टाइम्स गुजर रहा है, ठीक है, उनकी भी मदद हो जाएगी, उनके पास भी इनकम हो जाएगी, उनका भी लिवलीहुड जो है अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पर इस पर्पस के लिए ये जो है कैंपेन जो है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा ये चलाया जा रहा है, तो इसको ध्यान रखिएगा। इसके रिलेशन में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से कौन से मंत्रालय के तहत ये कैंपेन जो है चलाया गया, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की ओर से जो है ये कैंपेन चलाया गया है। तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के मिनिस्टर कौन है, ये इंपॉर्टेंट है, उस उनके मिनिस्टर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। सो I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है, तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया लेक्चर सुनने के लिए।